जय हिंद, नमस्कार, आदाब, प्रणाम प्रणाम। आप देख रहे हैं इस समय अपना प्यारा चैनल कार्यक्रम बिहार समाचार और मैं आपके साथ हूँ सुनील बॉबी। बिहार की हर छोटी बड़ी खबरों से आपको प्रतिदिन कराता हूँ रूबरू। आइए जानते हैं आज की ताज़ा व बड़ी खबर। बिहार में राजनीतिक भौचाल सी आ गई है, गर्माहट है। एक तरफ जहां आरसीपीसी का टिकट कटा है, जदयू में कई दिनों से यह गहमा गहमी चल रहा था टिकट को लेकर, विराम लग गया है। यूं कहा जा रहा है कि आरसीपीसी अब न घर के रहे न घाट के रहे। लोगों की यह उम्मीद थी कि आरसीपीसी के टिकट अगर जदयू से नहीं मिलता है तो भाजपा से ही मिलेगा, लेकिन जदयू बिल्कुल ऐसा चमत्कारी कह सकते हैं, यह निर्णय लिया, फैसला लिया कि भाजपा के उम्मीदवारों का नाम आने के बाद जदयू का नाम आया और टिकट बिहार में कई दावेदार होने के कारण बिहार के लोग को नहीं मिला, बल्कि धीरू महतो को मिला। ललन सिंह इसको लेकर कहते हैं, यह निर्णय दल के नेता सीएम nitishkumar ने लिया है। पार्टी का निर्णय सर्वों को सहर्ष स्वीकार करना चाहिए। केंद्रीय मंत्री निर्णय पीएम करेंगे। और इधर राज्यसभा चुनाव को लेकर एनडीए के तीनों प्रत्याशियों के नामों की घोषणा कर दी गई है। आरसीपी का टिकट कटा, धीरू बने जदयू उम्मीदवार। केंद्रीय मंत्री आरसीपीसी का टिकट कट गया है। जदयू ने उन्हें तीसरी बार राज्यसभा का उम्मीदवार नहीं बनाया है। केंद्र सरकार में शामिल जदयू कोटे के इकलौते मंत्री आरसीपीसी के बदले पार्टी ने झारखंड के जदयू अध्यक्ष धीरू खीरू महतो को पार्टी का राज्यसभा उम्मीदवार बनाया है। वहीं भाजपा ने अपने कोटे के दोनों राज्यसभा उम्मीदवारों के नामों की घोषणा कर दी है। इस तरह बिहार में एनडीए के तीनों प्रत्याशियों के नामों का घोषणा हो चुका है। बहुत अटकलें लगाई जा रही थी और आपको बता दें अटकलों पर विराम बीते सोमवार को लगा दिया गया है। सोमवार को जहां भाजपा ने अपने नाम उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की, वहीं जदयू ने भी अपना उम्मीदवारों का नाम का घोषणा कर दिया। जैसा कहा जा रहा था कि जदयू बिखर जाएगा, टूट जाएगा, लेकिन जैसे ही जदयू की ओर से उम्मीदवार के नामों की घोषणा हुई और आरसीपीसी का टिकट कटा, वैसे ही सब कुछ अटकलों पर विराम लग गया। हालांकि आरसीपीसी को हल्के में नहीं लेना चाहिए, वह भी जदयू के लिए एक वरिष्ठ नेता के रूप में हैं और उनके भी अपने लोग हैं। अब देखना यह प्रक्रिया होगा कि जदयू में राजनीतिक भौचाल आती है या फिर सब कुछ समान होता है। लेकिन झारखंड के अध्यक्ष, झारखंड अध्यक्ष खीरू भाई को बिहार से एंट्री होने के बाद राजनीतिक कुछ और आंकी जा रही है। इधर बता दें, सतीश चंद्र दुबे और शंभू शरण भाजपा के प्रत्याशी बनाए गए हैं। भाजपा की केंद्रीय चुनाव कमेटी ने बिहार समेत नौ राज्यों के लिए रविवार की शाम राज्यसभा प्रत्याशियों की घोषणा कर दिया है। और जैसे ही भाजपा के प्रत्याशियों के नामों की घोषणा हुई, वैसे ही जदयू की ओर से इस स्थिति में आरसीपीसी न घर के रहे न घाट के। दूसरी बड़ी खबर हम बता देते कि पंचायत प्रतिनिधियों को कई जिम्मेवारी मिलने जा रही है। टैक्स अब वसूलने का भी जिम्मेवारी मिलने जा रहा है, यानी पंचायत के जो मुखिया जी हैं उनको अब टैक्स लेने की भी जिम्मेवारी मिलेगी। वार्ड सदस्यों को काफ़ी बड़ी जिम्मेवारी मिलने जा रही है। इसको लेकर पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है कि अब गांवों के विकास को लेकर, पंचायतों के विकास को लेकर, वार्डों के विकास को लेकर जहां राज्य सरकार प्रयत्नशील है, वहीं केंद्र से भी अब मदद मिलना शुरू हो गया है। रही बात पावर की, तो धीरे धीरे तमाम पावर जो है वार्ड सदस्य और मुखिया और सरपंच साहब को मिलते जा रहा है। बस यूं ही काम करते जाना है और गांवों का विकास को लेकर सरकार बिल्कुल तटस्थ है और कहना है कि जिस प्रकार से शहर चकाचक है उसी प्रकार से गांव को भी चकाचक बनाने की प्रक्रिया चलाई जा रही है। इसको लेकर हम आपको बता दें कि हर खेत तक पानी के लिए लघु सिंचाई की 203 योजनाओं पर इस साल होगा काम। 200 करोड़ की बनी कार्य योजना, 100 करोड़ के बजट पर लगी है मुहर। चार सौ उनतीस योजनाओं की स्वीकृति तकनीकी सलाहकार समिति को प्रदान की। और इधर हम बता दें कि हर खेत पानी के लिए लघु सिंचाई योजनाओं की रफ्तार पकड़नी शुरू अब हो गई है। इस साल 203 योजनाओं पर काम होगा। राज्य सरकार ने इसके लिए 200 करोड़ की योजनाएं बनाई है, यानी कि किसानों के लिए भी सरकार बहुत कुछ करने जा रही है। और इधर सहकारिता विभाग बना रहा है एक ऐप, इसके माध्यम से किसानों को करना होगा आवेदन। किराए पर कृषि यंत्र लेने के लिए करना होगा ऑनलाइन अब आवेदन। आठ हज़ार चार सौ तिरसठ पैक्स हैं राज्य भर में, पंद्रह लाख रुपये सरकार देती है पैक्सों को। और इधर दो हज़ार नौ सौ सत्ताईस पैक्सों में यंत्र बैंक बनेगा और अट्ठारह सौ पैक्सों में बन गया है बैंक। आपको बता दें, पैक्सों में बने कृषि यंत्र बैंक से यंत्र किराया पर लेने के लिए किसानों को अब ऑनलाइन आवेदन करना होगा। इसके लिए सहकारिता विभाग नया एप्लीकेशन बना रहा है। एक महीने में ऐप तैयार होने के बाद इन पर आवेदन लेने की प्रक्रिया भी शुरू कर दी जाएगी। यानी कि पंचायतों में पैक्सों के लिए भी कई बड़ी जिम्मेवारियां बढ़ती जा रही है और यह जिम्मेवारियां जहां पैक्सों के लिए बेहतर होगा, वहीं किसानों के लिए भी खास होने वाला है। इधर आपको बता दें कि सूबे में समय पूर्व मानसून का आसार अब प्रबल है। मौसम का मिजाज तो बदला ही है। ग्यारह से बारह तक पूर्णिया में मानसून की बारिश होने की संभावना है।
बिहार में मानसून की सामान्य से कुछ अधिक बारिश की उम्मीद है। आपको बताते चले कि केरल में मानक समय से तीन दिन पूर्व मानसून के आगमन से बिहार में भी इसके समय पूर्व आगमन के आसार प्रबल हैं। बिहार में पिछले दो सालों से मानसून समय से पूर्व दस्तक दे रहा है। ऐसे में यह तीसरा साल होगा जब मानसून के समय से पहले आगमन के आसार जताए जा रहे हैं। यानी कहने का तात्पर्य हुआ कि अगले पाँच दिनों तक देश के कई हिस्सों में लू से राहत रहेगी। केरल में तीन दिन पहले मानसून ने दस्तक दी है। एक जून को देश में दस्तक देगा देता है मानसून और 27 जून के करीब दिल्ली पहुंचने की है उम्मीद। आपको बताते चले कि भीषण गर्मी के बीच रविवार को मानसून ने केरल में दस्तक दे दी है। दक्षिण और पश्चिम मानसून अपने तय समय एक जून से तीन दिन पहले केरल पहुंच गया है। इसी के साथ देश में वर्षा ऋतु की शुरुआत भी हो गई है। हालांकि दिल्ली में यह अपने सामान्य समय 27 जून के आसपास ही पहुंचेगा। अगले पाँच दिनों तक दिल्ली समेत देश के कई हिस्सों में लू से राहत रहेगी। बिहार में प्री मानसून गतिविधियां बढ़ी, झमाझम बारिश से गिरा पारा। केरल तट पर मानसून के दस्तक के साथ ही बिहार में प्री मानसून गतिविधियां भी में बढ़ोतरी हो गई है। राज्य के अधिकतर भाग में काले और घने बादल छाए हैं और बारिश की स्थिति बनी है। पिछले 24 घंटे की बात करें तो उत्तर बिहार में एक दो जगहों पर भारी बारिश हुई है। राज्य में कुल सुबह में कई जिलों में 30 से 40 किलोमीटर की रफ्तार से भी आंधी और आंधी चली है। और इधर जातीय जनगणना की अगर बात कर ले तो जातीय जनगणना पर बैठक के लिए सभी दलों को न्योता। एक जून की शाम सीएम की अध्यक्षता में होगी खास बैठक। आपको बताते चले, संसदीय कार्य मंत्री ने दलीय नेताओं को भेजा है पत्र। बिहार सरकार ने मुख्यमंत्री nitishkumar की अध्यक्षता में राज्य के राज्य में जातीय जनगणना कराने को लेकर होने वाली एक जून की बैठक में सभी दलों के नेताओं को शामिल होने के लिए न्योता दिया है। बीते दिन संसदीय कार्य और शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने सभी दलों के नेताओं को पत्र भेजकर बैठक में ससमय शामिल होने का अनुरोध भी किया है। इधर नेताओं के आपराधिक केस नब्बे दिन में निपटाएं, कोर्ट का आदेश है। दस वर्ष बाद भी आरोप पत्र पेश न करने होने पर कोर्ट नाराज। कर्नाटक उच्च न्यायालय ने अंतरिम आदेश जारी किया और ज्ञानवापी और मथुरा ईदगाह पर नहीं छोड़ेंगे अपना दावा, जमीयत का कहना है। और जमीयत उलेमा ए हिंद महमूद मदनी की कार्यकारिणी में रविवार को कई प्रस्ताव पास हुए हैं। तय हुआ कि मुसलमान वाराणसी की ज्ञानवापी और मथुरा की ईदगाह से अपना दावा नहीं छोड़ेंगे। समान नागरिक संहिता का विरोध किया जाएगा। और पंजाबी गायक सह कांग्रेस नेता सिद्धू मूसेवाला की हत्या। इधर आपको बता दें, भारत और बांग्लादेश के बीच रेल सेवा बहाल और ब्रिटेन में भी अब चार दिन काम बाकी आराम।
पीएम केयर्स के तहत छात्रवृत्ति मिलेगी। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमवार को पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन के तहत बच्चों के लिए छात्रवृत्ति तथा अन्य सुविधाओं की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से शुरुआत करेंगे। यानी आपको बताते चले, इधर बात नेपाल में विमान दुर्घटनाग्रस्त और चार भारतीय समेत थे बाईस लोग थे इसमें सवार और अलग अलग भाषाएं, बोलियां और खान पान भारत की शक्ति है, पीएम मोदी का मानना है, कहना है। मन की बात में उन्होंने यह बातें सामने कही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिन कहा है कि हमारे देश में कई भाषाएं, लिपियां और बोलियों को समृद्ध खजाना है। अलग अलग पहनावा, खानपान और संस्कृति हमारी पहचान है। ये विविधता एक राष्ट्र के रूप में हमें अधिक सशक्त करती है, एकजुट रखती है, हमें शक्ति भी देती है। और कश्मीर में मैग्नेटिक बम लेकर घुसा ड्रोन मार गिराया। और नए संसद भवन की दीवारों पर होंगे सीता और द्रौपदी के चित्र, तो यह खास चीज़ होगा नए संसद भवन में। और आपको बता दें कि गूगल सर्च कर मुंगेर से खरीदी पिस्टल, कर्नाटक में मारी गोली। एसटीएफ ने कर्नाटक और मुंगेर पुलिस के सहयोग से तीन तस्करों को किया है गिरफ्तार। शिगांव में व्यवसायिक बसंत कुमार व पर मुंगेर से ले गए गए हथियार से हुआ था जानलेवा हमला। और इधर आपको बताते चले कि स्कूलों में अधिकतर विद्यार्थी कर रहे हैं क्षेत्रीय भाषा का इस्तेमाल। सरकारी स्कूलों में विद्यार्थी क्षेत्रीय भाषा के इस्तेमाल करने से अधिक सहज महसूस करते हैं, तभी तो दसवीं के तिरासी फीसदी और आठवीं के अस्सी फीसदी छात्र स्कूल में ही क्षेत्रीय भाषा में ही बातें करते हैं। ये बातें नेशनल अचीवमेंट सर्वे 2021 से निकलकर सामने आई है। सर्वे में दसवीं और आठवीं के अलावा पाँचवीं और तीसरी कक्षा के छात्रों को भी शामिल किया गया था। इसमें इधर सीबीएसई मूल्यांकन के बाद तय होगा टर्म वन व टू का वेटेज। और महाराष्ट्र में अमान प्रमाण पत्र से बिहार में अनुदेशक बनने आए अभ्यर्थी। शारीरिक शिक्षा अनुदेशक पद पर चयनित ऐसे अभ्यर्थियों की डिग्री जांच के दायरे में। अकेले बेगूसराय में महाराष्ट्र के अमरावती से प्रशिक्षण डिग्रीधारी पचपन हैं चयनित। और 28 को नियुक्ति पत्र बांटने के दौरान कई जिलों में अमरावती की डिग्री पर रही चर्चा में। और आठ हज़ार तीन सौ छियासी पद पर कितने नियुक्ति पत्र बटे, मंगलवार तक जिले के जिले में भेजेंगे ब्यौरा। और इधर बता दें, केंद्र में मंत्री बनने की जल्दबाजी से पार्टी में कमजोर हो गए हैं आरसीपीसी। इस पर पहले हम चर्चा कर चुके हैं। जातीय जनगणना पर पार्टी स्टैंड से दूरी रखना भी महंगा पड़ा। मंत्रियों विधायकों की बैठक से ही तय होगा बेटिकट होना। तो बिहार की राजनीति में एक बड़ा बदलाव हो रहा है और यह बदलाव जदयू के लिए बेहतर होता है या घाटे का सौदा होता है, ये तो आने वाला वक्त गवाह होगा। फिलहाल बिहार में नियोजित शिक्षकों के वेतन को लेकर आवाज़ बुलंद होने लगी है।
तीन से चार माह का वेतन हुआ है। अब तक बिहार के नियोजित शिक्षकों को वेतन न मिला है। इसको लेकर शिक्षक संगठनों ने सरकार से और विभाग से मांगे भी की है। इधर बात भारत और बांग्लादेश की कर ले तो राहत की बात है कि भारत और बांग्लादेश के बीच रेल सेवा बहाल और पायलट के मोबाइल फ़ोन से पहुंचाया पहुंचाया लापता विमान तक। और गुजरात में पहली बार ड्रोन से डाक पहुंचाया यूक्रेन के छोटे शहरों पर रूस का कब्जा। अमेरिका में गांजे का सेवन करता था आर्यन, एनसीबी का यह बयान है। और ब्रिटेन में भी अब सप्ताह में काम होंगे मात्र चार दिन, बाकी दिन आराम। नया फील्ड चालू हुआ है, इसको लेकर फीडबैक भी लिया जा रहा है। तो तमाम खबरें आपको हमने बताने का काम किया। इसी तरह से आप हमारे साथ जुड़े रहिए और विभिन्न तरह की बिहार की खबरों से आप अपडेट रहिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।